भगवान राम की खूबसूरत प्रतिमा की पहली तस्वीर सामने आ गई है। भगवान रामलला की प्रतिमा कमल दल पर सवार है और रामलला की प्रतिमा को मंदिर में स्थापित किया गया है। मूर्तिकार अरुण योगीराज ने रामलला की अचल प्रतिमा बनाई है। भगवान रामलला की प्रतिमा श्यामल रंग में है और news18 पर आप रामलला के विग्रह की एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको दिखाते हैं और ये तस्वीरें आप देखिए, ये मूर्ति की पहली झलक सामने आई है और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होनी है। तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देखिए। रामलला की ये तस्वीर जो कि गर्भगृह में स्थापित की जाएगी। अब इस मूर्ति के देखिए कई आ, इसकी खासियत है। इक्यावन इंच ये बड़ी मूर्ति है, श्यामल रंग की है और साथ ही नेपाल की गंडकी नदी से ये पत्थर मंगाए गए थे जिससे मूर्ति को बनाकर तैयार किया गया। और साथ ही अरुण योगीराज जिन्होंने ये मूर्ति बनाई है, शुरुआत में तीन मूर्तियां बनवाई गई और तीनों में से सबसे ज्यादा जो पसंद आई ट्रस्ट को वो ये मूर्ति थी। और इसकी एक खास बात ये भी कि इसका जो रंग है वो श्यामल रंग है, जैसा कि शास्त्रों में वर्णन है कि प्रभु श्री राम का रंग श्यामल है, ठीक वैसे ही रंग की ये मूर्ति गर्भगृह में लाई गई। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीर। भगवान रामलला की खूबसूरत प्रतिमा की पहली तस्वीर सामने आई। भगवान रामलला की प्रतिमा कमल दत्त पर सवार है और रामलला की प्रतिमा को मंदिर में स्थापित किया गया और मूर्तिकार अरुण ने ये मूर्ति बनाई है और भगवान रामलला की प्रतिमा श्यामल रंग में है। news18 पर आपको सबसे पहले तस्वीर दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देखिए। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा से पहले पूजा पाठ का दौर आज भी जारी रहेगा। सुबह 9 बजे अग्नि मंथन से अग्नि प्रकट होगी और साथ ही इससे पहले गणपति समेत स्थापित अन्य देवताओं का पूजन भी होगा। इसके बाद में धान्याधिवास होगा और शाम को पूजा और आरती होगी। तो आज भी अनुष्ठान जारी रहेगा। तो कल की ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और आज भी जो पूजा पाठ होना है उसमें खास बात ये रहेगी कि शुरुआत गणपति जी की पूजा अर्चना के साथ में होगी और उसके बाद में ध्यानाधिवास होगा और शाम को एक बार फिर से पूजा अर्चना होगी। तो 16 तारीख से ही अनुष्ठान जो है वो शुरू हो चुका था और आज भी अनुष्ठान जारी रहेगा, जिसके बाद में 21 तारीख तक ये अनुष्ठान रहेगा और 22 जनवरी को Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा होनी है। अब ऐसे में ये तस्वीर भी सामने आ गई है कि कौन सी मूर्ति गर्भगृह में स्थापित होगी। हालांकि सवाल पुरानी मूर्ति को लेकर भी लगातार उठ रहे थे, तो ट्रस्ट की तरफ से ये भी जानकारी दी गई कि जो पुरानी मूर्ति है वो भी गर्भगृह में स्थापित रहेगी।
अयोध्या में रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं और सीएम योगी लगातार इसको लेकर पल पल की अपडेट ले रहे हैं। इसी क्रम में सीएम योगी रामनगरी अयोध्या के दौरे पर रहेंगे और यहां पर वो प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा भी लेंगे। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी 22 जनवरी को अयोध्या के दौरे पर आएंगे और रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होंगे। तो बैक टू बैक मुख्यमंत्री कई सारे दौरे कर रहे हैं अयोध्या के सुरक्षा को लेकर और साथ ही किस तरह की तैयारियां हैं इन सभी का जायजा लेते हुए मुख्यमंत्री नजर आ रहे हैं। आज एक बार फिर से आप ऐसी ही तस्वीरें देखेंगे जब मुख्यमंत्री अयोध्या पहुंचेंगे और साथ ही रामलला के दर्शन करेंगे, हनुमानगढ़ी में भी मत्था टेकेंगे। इसके अलावा क्या कुछ तैयारियां हैं इसका भी लगातार जायजा ले रहे हैं और इसके अलावा सुरक्षा की दृष्टि से क्या इंतजाम प्रशासन की तरफ से किए गए हैं इसको लेकर भी लगातार सीएम अपडेट ले रहे हैं। और ज्यादा जानकारी के साथ में संदीप मिश्रा लाइव जुड़ गए हैं। संदीप, तस्वीरें आप दिखाइए, कैसी तस्वीरें हैं और आज का दिन कितना ज्यादा खास है, क्योंकि आज भी अनुष्ठान होगा, गणपति जी की पूजा होगी, इसके अलावा और क्या कुछ अनुष्ठान में आज खास रहने वाला है?
देखिए, श्री रामलला की श्याम वर्ण की मूर्ति जो है गर्भगृह में कल विराजमान हो गई। इसके बाद प्रभु का अधिवास की परंपरा जारी है। आज धान्याधिवास होगा जो कि शाम को है। इसमें सात अन्नों के बीच प्रभु का जो है वास कराया जाएगा। वहीं सुबह आज नौ बजे के करीब अग्नि मंथन के जरिए अग्नि प्रज्वलित की जाएगी, वैदिक मंत्रों के जरिए अग्नि प्रज्वलित की जाएगी और वहीं इसमें शमी की लकड़ी का प्रयोग किया जाएगा क्योंकि शमी को अग्नि का स्वरूप माना जाता है। ऐसे में अग्नि मंथन के जरिए अग्नि प्रकट की जाए। इसके बाद हवन कुंडों में आहुति दी जाएगी और ईश्वर की उपासना की जाएगी। मैं इस समय मौजूद हूँ राम जन्मभूमि से कुछ ही दूरी पर, यहीं से भक्त सीधे प्रभु के दर्शन करने जाता है। ठीक हमारे सामने देख सकते हैं ये रामलला का भव्य धाम जो है बनकर तैयार हो गया है और श्री रामलला की मूर्ति यहाँ पे स्थापित हो गई है और यहाँ पे अधिवास चल रहे हैं। करीब बारह के करीब अधिवास होते हैं, जलाधिवास होता है, फलाधिवास होता है, यही सब प्रक्रिया चल रही है। आज धान्याधिवास होगा जिसमें अन्नों के बीच प्रभु का वास कराया जाएगा। सात तरीके के अन्न होंगे और अग्नि मंथन जो है उसके जरिए अग्नि प्रज्वलित की जाएगी जो कि सुबह नौ बजे प्रज्वलित की जाएगी। इसके बाद हवन शुरू होंगे और देवी देवताओं अखिल कोट ब्रह्मांड की स्थापना की जाएगी। आप देख सकते हैं तमाम भक्त सुबह ही सरयू स्नान करके श्री रामलला के दर्शन करके आ रहे हैं। हम इनसे बात करना चाहते हैं, कैसे इनके भाव है। माता जी कहाँ से आई हैं?
સુરતથી.
सूरत से आई हैं आप, अयोध्या पहली बार आई हैं?
હા.
कैसा लग रहा है अयोध्या धाम आपको?
બહુ અચ્છા.
क्या कहेंगे आप अयोध्या धाम के लिए?
अयोध्या के धाम के लिए अगर हम शब्द कितने भी कहें ना वो कम पड़ रहे हैं हमारे लिए, क्योंकि आज हर हिंदुस्तानी के लिए ये दिवाली जैसा माहौल हो रहा है। रामलला इतने सालों बाद अपने गर्भगृह में स्थान लेने जा रहे हैं, तो हम सभी के लिए बहुत खुशी की बात है। इनके लिए हमारे पास कोई लफ्ज नहीं है।
पहले से जहां पे रामलला विराजमान है, आपने वहां दर्शन किए, वहीं भव्य धाम भी बनकर तैयार हो गया है। कैसा लग रहा है आपको नया धाम?
हमने बहुत अद्भुत लग रहा है। हेलो।
कहां से आए आप?
हम राजस्थान से आए हैं, सोजत नगरी मेहंदी नगरी से आए हैं। हम पंद्रह दिन से यहीं हैं और यहीं पे हम रामलला के दर्शन रोजाना कर रहे हैं। अभी हम सवेरे की आरती में गए हुए हैं, हम आरती करवा के आए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है अयोध्या धाम। जय जय श्री राम, जय जय श्री राम।
आप कहां से आए?
जिला मैनपुरी।
मैनपुर से आए।
जी जी अभी नहीं करने जा रहे सर।
दर्शन हो गए प्रभु के? ठीक है, क्या कहेंगे जो अयोध्या की नगरी आप बदलती देख रहे हैं?
योगी मोदी का है ये कार।
आप कहां से आए?
जी हम नाला सोपारा से आए हैं, मुंबई से।
प्रभु के दर्शन कर आए कि करने जा रहे हैं?
नहीं नहीं, अभी सरजू स्नान करके आए हैं। हमारी दो बहन है, नागपुर से आई हैं। इनको मैं बोला कि रामलला अभी पहले ये दिखा देते हैं, उसके बाद जब राम रामलला प्रा, प्राण प्रस्थान हो जाएगा उसके बाद फिर दोबारा पाँच छह महीना साल भर में कभी भी फिर लेके आऊंगा। पहला एक बार देख लो कि अभी हमारे रामलला का जो महल बन रहा है उसमें एक बार अपनी दोनों बहन को दिखाने के लिए लाया। और मैं मेरी वाइफ है, हम दोनों नाला सोपारा में रहते हैं, मुंबई से आए हैं।
आप देख सकते हैं लोग परिवार के साथ आ रहे हैं, कह रहे हैं कि जो पहले से रामलला विराजमान है उनको दर्शन परिवार के साथ करा दे।
हम्म
वहीं जब भव्य प्राण प्रतिष्ठा संपन्न हो जाएगी और अनुमति मिलेगी श्रद्धालुओं को दर्शन करने के लिए, तो फिर परिवार के साथ श्री रामलला के दर्शन करने अयोध्या।
हम्म संदीप, पूरी अयोध्या को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भी आज दौरा रहने वाला है। जरा एक बार आप तस्वीरें दिखा दीजिए कि प्रशासन के क्या इंतजाम है और साथ ही किस तरह की तैयारियां क्या पूरी हो चुकी हैं, क्योंकि 22 तारीख का बेहद नजदीक है।
बिल्कुल, अगर तैयारियों की बात करें तो रात दिन यहाँ पे काम चल रहा है। मंदिर को सजाया जा रहा है, जहाँ पे प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होना है वहाँ फूलों से सजाया जा रहा है। हम आप एक बार कहेंगे राम जन्मभूमि की ओर जो पथ जाता है अपने वीडियो जर्नलिस्ट से कहेंगे उसकी तरफ कैमरा की नजर घुमाएं। आप देख सकते हैं ये सब तैयारी चल रही है, सुरक्षा की दृष्टि से बैरिकेडिंग भी लगाई जा रही है और ये यहाँ पे रात दिन काम चल रहा है। अगर बात करें प्रशासन की तो प्रशासन और सुरक्षा एजेंसियां पूरी तरीके से अलर्ट है। अयोध्या को दो जोन में बांटा गया, एक रेड जोन है और एक येलो जोन है। रेड जोन जो जन्मभूमि के आसपास का परिसर है, यहाँ पे कमांडो दस्ते तैनात किए गए हैं। कई कमांडो दस्ते यहाँ पे तैनात है, खुफिया एजेंसी अलर्ट है।
हम्म
वहीं येलो जोन की बात करें तो अयोध्या शहर और बाजार का क्षेत्र आता है, वहां पे भी सुरक्षा की फुल प्रूफ व्यवस्था की गई है।
हम्म
और जैसा कि आपको पता है कि तीन संदिग्धों को हिरासत में लिया गया है। एआई तकनीकी की मदद ली जा रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की भी मदद की जा रही है। चप्पे चप्पे पे सुरक्षा कर्मी तैनात है। पूरी तरीके से अयोध्या छावनी में तब्दील हो चुकी है और प्राण प्रतिष्ठा की भव्य तैयारियां तेजी से चल रही हैं।
हम्म संदीप, मुख्यमंत्री का भी आज दौरा है, तो सीएम योगी कब तक पहुंच सकते हैं अयोध्या और क्या कुछ कार्यक्रम आज दिन में मुख्यमंत्री के रहने वाले हैं?
मुख्यमंत्री को लेकर यहाँ पे तैयारी जोरों पर है। खासकर प्रशासन जो शेड्यूल तय किया, मुख्यमंत्री यहाँ पे तैयारियों का निरीक्षण कर सकते हैं कि प्राण प्रतिष्ठा को लेकर किस तरीके से तैयारियां चलें। वो राम जन्मभूमि परिसर भी जा सकते हैं, जहाँ पे आयोजन स्थल है वहां की भी तैयारियों को देख सकते हैं।
हम्म।
इसके अलावा प्रधानमंत्री जिस रूट से आएंगे और जहां जहां जिन मंदिरों में वो दर्शन करेंगे, उसके बाद राम राम जन्मभूमि जाएंगे, वहां के क्या व्यवस्थाएं हैं इस बारे में भी जानकारी ले सकते हैं। साथ ही सिक्योरिटी को लेकर भी मुख्यमंत्री जो है अधिकारियों के साथ बात कर सकते हैं कि सिक्योरिटी को लेकर क्या-क्या व्यवस्थाएं की गई हैं।
तो पूरे अयोध्या को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है और इसके अलावा आपको तस्वीरें दिखा रहे थे कि तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं और आज निरीक्षण करने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी पहुंचेंगे। बहुत शुक्रिया संदीप आपका जानकारी साझा करने के लिए। और अयोध्या के राम सेवकपुरम में भगवान राम के जीवन से जुड़ी 500 से अधिक मूर्तियां तैयार की जा रही हैं। ये मूर्तियां Ram Mandir की ओर जाने वाले गलियारों की शोभा बढ़ाएंगी। तो देखिए ये मूर्तियां बनाई जा रही हैं भगवान राम के जीवन से हर आ, से जुड़ी हुई ये मूर्तियां आप देखिए, उनके जीवन से जो जुड़े खास वाक्य रहे हैं उनको इस मूर्ति के जरिए दिखाया जा रहा है, चाहे उनके बाल रूप का वर्णन हो या फिर उनके वनवास जाने के दौरान का। तो यहाँ पर तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर 500 मूर्तियां बनाई गई हैं जो कि अयोध्या की शोभा और ज्यादा बढ़ाने वाली है। तो रामसेवकपुरम में ये मूर्तियां बनाकर तैयार की जा रही हैं।
जो राम अभी राम जन्मभूमि के जो मुख्य सचिव है माननीय चंपत राय जी द्वारा देख रेख चल रहा है। ये पुत्राष्टि यज्ञ से राज्याभिषेक का प्रत्येक प्रसंग माने एक एक प्रसंग बनाना पड़ेगा, जिसमें एक प्रसंग में मान के चलो सात आठ मूर्ति रहता है, ऐसे सौ प्रसंग हमको बनाना है। अभी पुत्राष्टि यज्ञ से हमारा लंका तक मूर्ति, लंका जाने तक हनुमान जी, वहाँ तक मूर्ति कार्य मेरा चल रहा है।
अयोध्या जाने वाले श्रद्धालुओं के लिए अयोध्या नगर निगम आश्रय स्थल बना, बनाया जा रहा है और आश्रय स्थल रामचरितमानस की थीम पर है। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से आश्रय स्थल को बनाया जा रहा है।
के पाँच हज़ार की कैपेसिटी है, जहाँ पे आप बैठे हो वर्तमान में पंचवटी, इसमें चौबीस सौ अठहत्तर लोग रह सकते हैं।
अच्छा, टोटल। और सर कौन कौन लोग यहाँ पर आके आश्रय ले सकते हैं?
कोई भी, हर व्यक्ति के लिए खुला है, निःशुल्क हर व्यक्ति के लिए है। एक उसकी पूछताछ जरूर होगी, कहाँ से आया है, उसका आधार कार्ड और सारी चीज़ें।